सब्सक्राइब कीजिए हाइटेक किसान यूटूब चैनल को और बिल आइकन को दबाईए लेटेस्ट एग्रिकल्चर वाफिस फार्मिंग की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार किसानदोस्तों किसान आज हम आपको सबसे ज्यादा कोईशन आते हैँ कई-कई-किसान तो एसा है कि इसमें बहुत गल्टी कर देते हैं उसी पर हम आज इस वीडियो में डीटेल से बात करेंगे और वो टॉपिक है यह इस तरह को कि अपका जाता है यह इस तरह से कर On C शाखाय निकली को आप ध्यान से देखिए इस बात को और ल Zarate को अपने दिमाग में चाप ले गाएं तो यह चीज जो है इसकी साखाय गाने से जर्मिनेट नहीं होगा तिर्शा लगाने से देयन नहीं होगा काफी प्रॉब्लम आएगा लिटा के भी लगाने से प्रॉब्लम आएगा तो सबसे अच्छा तरीका इसका क्या है कि आप इसको खड़े में लगाएं जैसे यह खेत है यह आपके पास पहुचा है आप इसको कई तरीके से लगा सकते हैं तीन भाई तीन का बिड बना के लगा सकते ह या आप खेट में पानी भरने के बाद जैसे हम धान की रुपाई करते हैं उस तरीके से भिस से भी इसका सिस्टेम है आपने इत्सकों लिया और इसमें आपका क्षtt में आपकी नमी नमी के साथ ही इसको आप ऐसे पनज कर दीजिए बस यह आप देखिए यह साखा है इसको आपने ऐसे जमीन पर गाठ दिया बस इसके बाद इसकी जो आप उसके गाठ है वह वहाँ से जर्मिनेट होना चालू कर देगी सबसे बढ़ी बात कई किसान भाई कहते हैं कि कि दो आखायं तिनस आ इसका कोई इसू नहीं होता है कि जब भी आप पते लगाते हैं उसमें से खाली इसमें दो गाठ हो य चार गाठ Armen वह से कोई मतलब नहीं होता है यह जो इसकी साखाएं हैं यह जमीन के अंदर होगी तो जर्मिनेट यहीं से होगा एक पौधा जब यह जर्मिनेट होगा ऊपर का जर्मिनेट भी हो जाता तो उसका कोई मतलब नहीं होता है न वह ग्रोथ करेगा वह उपर जर्मिनेट होके वैसा पड़ा रहेगा तो सबसे अच्छा होता कि आपकी जो गांट है वो अच्छी नसल की जो है आपको सीड मिले और वो मिच्योर गांट हो और उसको आप सीधे जमीन पर लगा दें जैसा कि हमने आपको दिखाया उसमें कुछ करना नहीं है इस तरह से इसको लगा देना है बस बाकी आपका सारा काम खतम औ और दो गांट से कोई मतलब नहीं होता है एक दिमाग में आपको यूटूबरों ने बहाम डाल दिया है कि दो गांट होनी चाहिए या एक गांट हो दो गांट हो चार गांट हो उस से कोई मतलब इस बाद का आपको विशेज ध्यान देना है तो यह था आज का हमारा टॉपिक की फोर्जी बुलेट सुपर ने पिर हाइबरेट हरे चारे को आपको कैसे लगाना है मुझे उमीद है कि आप लोग इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल समझ गये होंगे इसका लगाने का तरी आप लोगों को सुपर ने पिर फोर्जी बुलेट चारे को लेकर आपकी कोई रिक्वाइरमेंट है तो हमारा सप्लाई का काम आल इंडिया हमेशा चलता रहता है आप अपने रिक्वाइरमेंट हमारे साथ सेयर और साजा कर सकते हैं हम उस पर समय पर इमानदारी से डिलिव हमारी बाते हमारा काम पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें जिससे अन किसान भाईयों का भी कुछ भला हो पाए ठीक है किसान भाईयो जय हिन जय भारत